Hello dear students, welcome back to our channel GYAN LAB. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं human health and diseases का नेक्स्ट सेशन। आज के सेशन में हम बात करेंगे हमारी जो इम्यूनिटी है उसका second type, that is acquired immunity. हमने प्रीवियस सेशंस में क्या-क्या कवर किया है, what is immunity, what is health, what is hygiene, immunity की स्टडी को इम्यूनोलॉजी बोलते हैं, एंटीजन क्या होता है, एंटीबॉडी क्या होता है, इसका हमने डेफिनेशन देखा। फिर हमने फर्स्ट टाइप ऑफ इम्यूनिटी के बारे में डिटेल में पढ़ा, that is innate immunity. Innate immunity को ही इनहेरिटेड इम्यूनिटी या इनबॉर्न इम्यूनिटी कहा जाता है, जो शॉर्ट टाइम के लिए होती है, लेकिन आपको ये इम्यूनिटी आपके पेरेंट्स से मिलती है। उसके पांच अलग-अलग बैरियर्स के बारे में हमने डिटेल में स्टडी की कि मतलब कोई भी फॉरेन पार्टिकल जब आपकी बॉडी में घुसता है, जब आप पैदा हुए हो और उस टाइम पे अगर कोई बैक्टीरिया या कोई फॉरेन पार्टिकल आपको बीमार करने की कोशिश कर रहा है, तो उसको रोकने के लिए हमारे पास पांच, हमारे पास पांच अलग-अलग बैरियर्स प्रेजेंट हैं, जिनके बारे में हमने डिटेल में पढ़ा, जैसे epithelial surface, antimicrobial substances, cellular components, fever and acute phase proteins. ऐसे पांच अलग-अलग बैरियर्स के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा। अब आज हम समझने की कोशिश करेंगे what is acquired immunity, what are the different types of acquired immunity, acquired immunity के स्पेसिफिक कैरेक्टर्स क्या हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। सेशन स्टार्ट करने से पहले मेरी एक ही रिक्वेस्ट है, अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अभी तक 38% व्यूअर्स ऐसे हैं जो बिना सब्सक्राइब किए वीडियो को देखते हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। We need your support and keep studying. चलो स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। तो आज के सेशन में हम सबसे पहले देखेंगे acquired immunity का इंट्रोडक्शन। इम्यूनिटी के इंट्रोडक्शन में देखो हमको क्या बताया जा रहा है। What do you mean by acquired immunity? The resistance that an individual acquires during life is known as acquired immunity. अब सबसे पहली बात, बायोलॉजी को अगर आपको समझना है तो आपको हर एक वर्ड का मीनिंग अच्छे से समझना पड़ेगा। अक्वायर करना मतलब क्या होता है, किसी चीज़ को हासिल करना। तो ऐसी इम्यूनिटी, ऐसी पावर, ऐसा इम्यून सिस्टम जो बच्चा पैदा होने के बाद अक्वायर करता है, हासिल करता है, उस इम्यूनिटी को हम बोलते हैं acquired immunity. क्या बोलते हैं उसको हम? Acquired immunity. So the resistance that an individual acquires, ऐसा रेजिस्टेंस, ऐसी पावर जो कोई भी इंडिविजुअल बाहर से अक्वायर करता है, मतलब पूरे लाइफ प्रोसेसेस में पैदा होने से लेकर मरने तक अलग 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 इम्यूनिटी हम अक्वायर करते रहते हैं, तो उन सारी इम्यूनिटी को हम बोलते हैं acquired immunity या adaptive immunity. Adaptive immunity मतलब क्या होता है कि आप बाहर के एनवायरनमेंट के हिसाब से आपकी बॉडी खुद को एडजस्ट कर रही है, अडेप्ट कर रही है और आप बीमार नहीं होगे क्योंकि आपने अपने आप को अडेप्ट कर लिया है। Okay, so acquired immunity means what? The resistance that an individual acquires during life processes.
It is also known as adaptive और स्पेसिफिक इम्यूनिटी। ये वर्ड अंडरलाइन करो। acquired immunity को हम स्पेसिफिक इम्यूनिटी भी बोलते हैं। इनेट इम्यूनिटी का एक स्पेशल पॉइंट क्या था? That it is mostly, it can act as both the way, it can act as specific as well as non specific. लेकिन acquired immunity में क्या होता है? acquired immunity में नॉन स्पेसिफिक फंक्शन नहीं होता है। यहाँ पर हम स्पेसिफिक फंक्शन ही देखते हैं, क्योंकि यहाँ पर मतलब acquired immunity में जब आपको मैं कोई वैक्सीन दे रही हूँ या जब आपको डॉक्टर कोई इंजेक्शन देते हैं तो वो आपको रैंडमली कोई भी इंजेक्शन नहीं देते हैं। जो बीमारी हुई है उसी बीमारी का इंजेक्शन आपको दिया जाएगा ताकि आपके वो बैक्टीरिया मर जाएं और आप ठीक हो सको। तो इसको हम बोलते हैं specific immunity. Specific immunity means you fight with a particular specific antigen. Okay, so that is why it is known as adaptive और specific immunity. It involves the formation of antibodies in the body which neutralize the antigens. देखो acquired immunity में क्या होता है, आपकी बॉडी में दो तरीके का रिएक्शन होता है। या तो आपकी बॉडी एंटीजन को देखकर कुछ नए टाइप के सेल्स बनाएगी जिनको हम बोलते हैं टी सेल्स, और या तो फिर एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होंगे। मतलब आपकी बॉडी में दो तरीके के सेल्स बनते हैं। जब भी आपकी बॉडी में कोई एंटीजन आता है तो आपकी बॉडी में दो तरीके के फाइटर सेल्स बनते हैं, एक टी सेल और एक बी सेल। दोनों ही डब्ल्यूबीसी के ही टाइप्स हैं। डब्ल्यूबीसी मतलब आपने अब तक बचपन से क्या पढ़ा है मैम? डब्ल्यूबीसी मतलब फाइटर सेल जो हमारी बॉडी को बाहर के एंटीजन से प्रोटेक्ट करते हैं। Absolutely correct. लेकिन इस डब्ल्यूबीसी में दो और टाइप के आगे कैटेगराइजेशन होता है। डब्ल्यूबीसी के दो टाइप्स कौन से हैं? एक है टी सेल और एक है बी सेल। टी सेल्स के अलग अलग टाइप्स हैं और बी सेल से एंटीबॉडी बनती है। तो जब भी आपकी बॉडी में कोई फॉरेन एंटीजन आता है तो आपकी बॉडी उसके लिए रिस्पॉन्स दिखाती है। बाहर से कोई भी एंटीजन आएगा तो मेरी बॉडी खुद को प्रोटेक्ट करेगी। कैसे प्रोटेक्ट करेगी मेरी बॉडी? या तो वो टी सेल्स बनाएगी, और अगर टी सेल से वो एंटीजन नहीं मरा तो हमारी बॉडी एंटीबॉडी बनाएगी। तो ये दोनों काम कब होता है? acquired immunity के टाइम पे। कब होता है? acquired immunity के टाइम पे। So it involves the formation of antibody. ज़्यादातर acquired immunity में एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है, मतलब ज़्यादातर टी सेल्स नहीं बनते बट ज़्यादातर एंटीबॉडी का प्रोडक्शन होता है। अक्वायर्ड और adaptive immunity has the following unique features. जैसे हमने इनेट इम्यूनिटी के कुछ कैरेक्टर्स देखे थे, उसी तरीके से acquired immunity के भी कुछ फॉलोइंग फीचर्स हमको देखना दिखाए जा रहे हैं। चार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। अगर आपको शॉर्ट नोट आया, write a short note on acquired immunity, तो आपको ये चार बुलेट पॉइंट्स लिखने हैं। चार यूनिक फीचर्स कौन से हैं acquired immunity के? फर्स्ट फीचर है स्पेसिफिसिटी। फर्स्ट फीचर हमको यहाँ पर क्या दिया गया है? Specificity. What do you mean by specificity? Specificity मतलब अगर मेरी बॉडी में स्किन इन्फेक्शन वाला कोई फंगल बैक्टे फंगल इन्फेक्शन हुआ है, मतलब कोई फंगस मेरी बॉडी में घुसा है, तो मैं एंटी फंगल प्रोडक्ट यूज़ करूँगी। अगर मेरी बॉडी में कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो मैं एंटी बैक्टीरियल कोई पर्टिकुलर क्रीम यूज़ करूँगी। तो मतलब मैं स्पेसिफिक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी यूज़ कर रही हूँ, तो इसको हम बोलते हैं स्पेसिफिसिटी। जैसे हर एक ताले की चाबी फिक्स होती है, किसी भी ताले को किसी भी चाबी से नहीं खोल सकते ना, हर एक ताले की चाबी, हर एक लॉक की की फिक्स्ड होती है। उसी तरीके से हर एक एंटीजन के लिए एक एंटीबॉडी फिक्स होता है।
सो, इसीलिए acquired immunity का एक सबसे पहला स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सा है, that it shows specificity. See what is been told over here, it can produce specific antibody और टी लिम्फोसाइट against a particular antigen और पैथोजन। तो मैंने आपको जस्ट अभी बोला था कि जब भी आपकी बॉडी में कोई फॉरेन एंटीजन आता है तो आपकी बॉडी दो रिस्पॉन्स दिखाती है। पहले वो टी सेल प्रोड्यूस करती है। टी सेल चार टाइप्स के होते हैं, आप आगे पढ़ोगे टी लिम्फोसाइट्स के बारे में तो आप मतलब जब आप इम्यून सेल्स के बारे में पढ़ोगे ना, अभी इसके जस्ट बाद वाला टॉपिक वही है, तो वहां पर आपको पता चलेगा कि जब भी आपकी बॉडी में कोई बाहर से फॉरेन एंटीजन आता है तो आपकी बॉडी उस फॉरेन एंटीजन को डिटेक्ट करती है। डिटेक्ट करने के बाद वो सबसे पहले क्या करती है, टी सेल्स बनाती है, टी हेल्पर सेल बनाती है। ओके, टी सेल्स से भी अगर वो एंटीजन नहीं मरा, देखो हम एंटीबॉडी का यूज कब करते हैं, अगर मैं तुमको सिंपल एग्जांपल दूं, वर्ल्ड वॉर के टाइम पे न्यूक्लियर वेपन कब यूज किया गया था, जब जो एनिमीज थे वो बंदूक से नहीं मर पाए तो हमने न्यूक्लियर वेपन यूज किया। मतलब हमने नहीं, मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ कि जब भी कोई फाइट होती है, जब भी कोई वॉर होती है तो उस टाइम पे बड़े-बड़े औजार, बड़े-बड़े औजार कब यूज़ किए जाते हैं, बड़े-बड़े हथियार कब यूज़ किए जाते हैं, जब छोटे-छोटे हथियार एनिमीज को हैंडल नहीं कर पाते। उसी तरीके से जब भी बॉडी में कोई एंटीजन घुसता है तो उस एंटीजन को ख़त्म करना ये हमारा मेन गोल है। उसको ख़त्म करने के लिए हमारी बॉडी पहले टी सेल्स प्रोड्यूस करती है। अगर टी सेल से वो पर्टिकुलर एंटीजन नहीं मरा तो हमारी बॉडी एंटीबॉडी प्रोड्यूस करती है, मतलब बी सेल प्रोड्यूस करती है। हमेशा आपकी बॉडी में पहले टी सेल बनते हैं और फिर बी सेल बनते हैं। ओके, मतलब टी सेल से अगर कोई एंटीजन नहीं मरा तो टी सेल्स की मदद करने के लिए बी सेल्स प्रोड्यूस होंगे और वो बी सेल एंटीबॉडी बनाएंगे। तो स्पेसिफिसिटी में हमको यही बोला गया है, it can produce specific antibody, मतलब जैसे ज़रूरत होगी अगर वो एंटीजन टी सेल से मर जाएगा तो हमारी बॉडी स्पेसिफिक टी सेल बनाएगी, और अगर वो एंटीजन टी सेल से नहीं मरा तो हमारी बॉडी स्पेसिफिक एंटीबॉडी बनाएगी। आप किसी भी एंटीबॉडी से किसी भी एंटीजन को नहीं मार सकते। बैक्टीरिया को मारना है तो बैक्टीरिया वाला एंटीबॉडी बनाना पड़ेगा, मतलब एंटीबैक्टीरियल। फंगस को किल करना है तो एंटी फंगल, वायरस को किल करना है तो एंटीवायरल। तो हर एक एंटीजन के लिए स्पेसिफिक एंटीबॉडी है, इसीलिए हम क्या बोलते हैं कि acquired immunity क्या होती है, स्पेसिफिक होती है। हर एक एंटीजन के लिए एक स्पेसिफिक एंटीबॉडी फिक्स्ड है। सेकेंड कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है acquired immunity की, it shows diversity. Diversity मतलब क्या होता है, it can recognise a vast variety of diverse pathogens और फॉरेन मॉलिक्यूल्स। मतलब हमको इधर पे क्या बोला जा रहा है कि आपका जो इम्यूनिटी है, मतलब आपने जो भी इम्यून सिस्टम बाहर से अक्वायर किया है, बाहर से आपको जो वैक्सीन्स दी गई हैं, बाहर से आपको जो इंजेक्शन्स दिए गए हैं, उस वैक्सीन, उस इंजेक्शन, उस इम्यूनिटी के वजह से आपकी कैपेसिटी बढ़ जाती है और आपके बॉडी के सेल्स जो हैं उनका रेंज बढ़ जाता है। रेंज मतलब अब वो अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स को पहचान सकते हैं। मतलब जैसे हम बोलते हैं ना कि जब आप, जब तक आप फिफ्थ सिक्स स्टैंडर्ड में रहते हो तो आपको बड़ी-बड़ी स्विमिंग पूल में नहीं लेके जाते हैं। पिकनिक में जब आप जाते हो तो आपको बड़े स्विमिंग पूल में जाना अलाउ नहीं रहता है, लेकिन जब आप टेंथ स्टैंडर्ड में जाते हो तो आप बड़े वाले स्विमिंग पूल में भी फिर आपको अलाउ करते हैं। सेम उसी तरीके से जब, जब तक आपकी बॉडी में इन्नेट इम्यूनिटी है तब तक वो थोड़े बहुत एंटीजन को ही पहचान पाती है, लेकिन जब आप acquired immunity अडेप्ट कर लेते हो, मतलब बाहर से आपकी बॉडी में वैक्सीन इंजेक्ट किया जाता है या कोई पर्टिकुलर एंटीबॉडी इंजेक्ट किया जाता है, तो आपका होराइजन बढ़ जाता है, मतलब आपका रेंज बढ़ जाता है। फिर आप और अलग-अलग बैक्टीरिया को पहचानने लगते हो। जितना ज़्यादा हम बैक्टीरिया को पहचानेंगे, जितना ज़्यादा एंटीजन को पहचानेंगे, हमारी बॉडी उतनी ज़्यादा एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगी। नहीं तो कभी-कभी क्या होता है, बाहर से हमारी बॉडी में कोई एंटीजन घुसा और हमारी बॉडी उसको पहचान ही नहीं पाई। अगर बॉडी उसको पहचान नहीं पाएगी तो एंटीबॉडी नहीं बनेगी, एंटीबॉडी नहीं बनेगी तो हम ठीक नहीं होंगे और वो बैक्टीरिया हमको किल करते जाएगा। इसीलिए ये बहुत ज़रूरी है कि जब भी बाहर से कोई एंटीजन बॉडी में एंटर करे तो हमारा इम्यून सिस्टम उसको पहचाने, उसको रिकॉग्नाइज करे। रिकॉग्नाइज करना मतलब पहचानना। तो डाइवर्सिटी मतलब क्या होता है कि हमारा जो acquired immunity है, acquired immunity के वजह से हम अलग-अलग कैटेगरी के अलग-अलग रेंज के ऑर्गेनिजम्स को रिकॉग्नाइज करने लगते हैं, मतलब पहचानने लगते हैं। जितने ज़्यादा ऑर्गेनिजम्स को पहचानेंगे उतनी ज़्यादा हमारी बॉडी में एंटीबॉडी प्रोड्यूस होगी और हम अपने आप को सेफ रख पाएंगे। सो डाइवर्सिटी का मतलब क्या है, it can recognise a vast variety. Vast मतलब large variety, large number of diverse pathogens. Diverse मतलब एक ही टाइप के तो ऑर्गेनिज्म होते नहीं हैं, कुछ बैक्टीरिया होते हैं, कुछ वायरस होते हैं, कुछ फंगस होते हैं, कुछ वर्म्स होते हैं, तो इसको हम बोलते हैं डाइवर्स। डाइवर्स मतलब भिन्न भिन्न प्रकार के। So it can recognise a vast variety of diverse pathogens और फॉरेन मॉलिक्यूल्स। मतलब इनको आप फॉरेन मॉलिक्यूल बोलो, पैथोजन बोलो या एंटीजन बोलो, सब एक ही है। बाहर से आने वाला कोई भी पार्टिकल जो हमारी बॉडी में इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करेगा उसको हम फॉरेन मॉलिक्यूल या एंटीजन बोलेंगे। आगे देखो क्या बोला गया है। थर्ड इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स कौन सी acquired immunity की, it can differentiate between self and non self. हमने पढ़ा था इम्यूनिटी के, इम्यून सिस्टम के बारे में, फर्स्ट नहीं सेकंड लेक्चर में हमने ये पॉइंट पढ़ा था कि इम्यून सिस्टम की खासियत क्या होती है कि वो खुद के बॉडी के सेल्स और बाहर से आए हुए सेल्स के बीच में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। नहीं तो ऐसा हो जाएगा कि आपकी बॉडी के सेल्स आप ही के बॉडी के सेल्स के ऊपर अटैक कर रहे हैं, मतलब एक सेल दूसरे सेल को किल कर रहा है और आपकी बॉडी अंदर से खोखली होती जा रही है क्योंकि आप खुद के ऊपर ही अटैक कर रहे हो। उसको हम बोलते हैं ऑटो इम्यून डिजीज। ओके, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और acquired immunity की भी ये खासियत है कि वो डिफ्रेंशिएट करती है, मतलब बाहर से आए हुए सेल्स और खुद के बॉडी के सेल्स में वो अंतर करती है, जिसके वजह से वो सिर्फ बाहर के सेल्स के ऊपर अटैक करेगी। So discrimination between self and non self, it differentiates between own body cells and foreign molecules and then it attacks on the foreign molecules if that foreign molecule is dangerous for us. आगे क्या बताया गया है, मेमोरी। मेमोरी मतलब क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपको एक सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ। समझो बचपन में सबको पोलियो ड्रॉप्स दिए गए हैं, आप सबने बचपन में कंटिन्यू पाँच से छः साल पोलियो ड्रॉप्स पिए हैं।
पोलियो ड्रॉप्स पीने की वजह से क्या होता है, उस पोलियो ड्रॉप में क्या होता है, डेड वायरस है पोलियो का। आपकी जो पोलियो की वैक्सीन है उस पोलियो वैक्सीन में डेड पोलियो वायरस है। वो डेड वायरस जब आपकी बॉडी में जाता है तो आपकी बॉडी को तो यही लगेगा ना कि बाहर से कोई एंटीजन आया है। अब वो जिंदा एंटीजन है या मरा हुआ एंटीजन है उससे क्या लेना देना, आया तो एंटीजन है। तो बाहर से जब भी कोई डेड पर्टिकुलर पार्टिकल या लाइव पार्टिकल, बाहर से कोई भी एंटीजन जब बॉडी के अंदर जाएगा तो हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट एक्टिव हो जाएगी और एंटीबॉडी प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देगी। मतलब देखो, आपको समझो कोई पर्टिकुलर वैक्सीन दिया जा रहा है, इस वैक्सीन में डेड एंटीजन है। क्या है इस वैक्सीन में? डेड एंटीजन है। ये आपकी बॉडी में इंजेक्ट किया गया। क्या इंजेक्ट किया गया? ये आपकी बॉडी में इंजेक्ट किया गया। तो आपके बॉडी के जो इम्यून सेल्स हैं, आपके बॉडी के जो इम्यून सेल्स हैं मतलब टी सेल्स और बी सेल्स, वो क्या हो जाएंगे? इम्यून सेल्स एक्टिव हो जाएंगे। इम्यून सेल्स क्या हो जाएंगे? एक्टिव हो जाएंगे। और ये इम्यून सेल्स क्या प्रोड्यूस करेंगे? ये इम्यूनिटी प्रोड्यूस करेंगे। इम्यूनिटी मतलब क्या होता है? आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए ये अपनी पावर बढ़ाएंगे। पावर बढ़ाने के लिए ये क्या करेंगे? या तो ये अलग टाइप के टी सेल्स बनाएंगे जिससे ये पैथोजन मर जाए, या तो फिर ये अलग टाइप की एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करेंगे। तो हमारा एम क्या था, जब हम वैक्सीन इंजेक्ट करते हैं अपनी बॉडी में, जब आपको पोलियो ड्रॉप्स पिलाया जाता है या हेपेटाइटिस का वैक्सीन दिया जाता है, तो उस टाइम पे आप अपनी बॉडी में डेड एंटीजन भेजते हो। तो आपको पता है कि ये डेड एंटीजन है तो ये आपकी बॉडी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, लेकिन ये आपके सेल्स को नहीं पता है कि ये एंटीजन डेड है। तो सेल्स को तो यही लगेगा कि अरे अरे बाहर से कोई फॉरेन एंटीजन आया है, अभी खुद को प्रोटेक्ट करो। तो हमारे सेल्स क्या करेंगे, खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए एक्टिवेट हो जाएंगे और एक्टिवेट होके वो इम्यूनिटी बढ़ाएंगे, मतलब टी सेल या एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेंगे। अब ये एंटीबॉडी जब इस सेल्स को मारने जाएगी तब इसको पता चलेगा कि अरे ये सेल्स तो डेड थे, लेकिन वेस्ट नहीं होगा। ये जो एंटीबॉडी बना है ये एंटीबॉडी वेस्ट नहीं होगा, ये एंटीबॉडी पहले से प्रिपेयर्ड रहेगा आपकी बॉडी में, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर गलती से कभी सेम वायरस जिंदा अगर आ गया बॉडी में तो हमारी बॉडी के पास पहले से याद रहेगा कि हाँ ये बैक्टीरिया या ये पर्टिकुलर एंटीजन पहले भी आ चुका है बॉडी में, तो उस टाइम पे हमने जो एंटीबॉडी बनाया था वो एंटीबॉडी हम अब यूज़ कर सकते हैं। या अगर वो वाला एंटीबॉडी ख़त्म हो गया है या किसी भी रीज़न के वजह से ख़राब हो गया है तो हम फटाक से अब सेम एंटी, एंटीबॉडी नया बना सकते हैं। तो देखो मेमोरी का इधर पे क्या रोल है कि अगर एक बार आपकी बॉडी में कोई एंटीजन आ जाए तो फर्स्ट टाइम जब कोई एंटीजन आता है तो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाने में टाइम लगता है, लेकिन सेकेंड टाइम अगर सेम एंटीजन आपकी बॉडी में आ रहा है तो आपके पास पहले से इंफॉर्मेशन स्टोर रहती है आपके मेमोरी सेल्स में कि ये एंटीजन पहले भी हमारी बॉडी में आ चुका है, तो अब हमको सेम एंटीबॉडी बनाना है। तो सेकेंड टाइम जब वो एंटीजन आपकी बॉडी में आएगा तो आपको एंटीबॉडी बनाने के लिए टाइम नहीं लगेगा, और इसीलिए इसको हम बोलते हैं इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी।
क्या बोलते हैं इसको हम? इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी। मतलब आपका दिमाग, आपके जो T memory, memory T cells होते हैं वो इस पर्टिकुलर एंटीजन को अपने दिमाग में सेव कर लेते हैं, ताकि नेक्स्ट टाइम अगर ये सेम एंटीजन आपकी बॉडी में आए तो आपकी बॉडी को एंटीबॉडी बनाने के लिए ज़्यादा टाइम ना लगे। तो देखो मेमोरी वाले पैराग्राफ में क्या बताया गया है। When the immune system encounters a specific foreign agent for the first time, it generates an immune response and eliminates the invader. जब भी आपके इम्यून सिस्टम में कोई भी फॉरेन एंटीजन फर्स्ट टाइम आता है तो हमारा इम्यून सिस्टम उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाता है और उस एंटीजन को एलिमिनेट कर देता है। ओके, मतलब उस पर्टिकुलर एंटीजन को वो किल कर देता है। Now this is called first encounter. ये एंटीजन पहली बार बॉडी में आया तो उसके अगेंस्ट हमारी बॉडी ने एंटीबॉडी बनाई। समझो अगर ये एंटीजन डेड नहीं होता, ये एंटीजन अगर लाइव होता और आपकी बॉडी में आता तब भी उसके अगेंस्ट हम एंटीबॉडी बनाते और उसके ऊपर अटैक करते। लेकिन मैं बार बार आपको क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ कि आपकी बॉडी में डेड वैक्सीन आए या फिर लाइव बैक्टीरिया या लाइव एंटीजन आए, जब फर्स्ट टाइम कोई भी ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी में आता है तो उसको हम बोलते हैं फर्स्ट एनकाउंटर। फिर वो सेम ऑर्गेनिज्म जब आपकी बॉडी में सेकेंड टाइम आएगा तो आपके पास उसका इंफॉर्मेशन पहले से सेव होगा। देखो आगे क्या बोला गया है, the immune system retains the memory of the first encounter. Retain करना मतलब स्टोर कर लेना, सेव कर लेना। तो जब ये फर्स्ट एंटी फर्स्ट टाइम कोई एंटीजन हमारी बॉडी में आया तो हमारी मेमोरी ने क्या किया, हमारे इम्यून सिस्टम ने क्या किया, उसकी इंफॉर्मेशन को सेव कर लिया, रिटेन कर लिया। As a result, a second encounter with same pathogen brings about quicker and stronger, stronger immune response. और इसी के वजह से क्या होगा, फर्स्ट टाइम जब वो एंटीजन हमारी बॉडी में आया था तो हमारे सेल्स ने उसकी इंफॉर्मेशन सेव कर ली थी। तो अब जब सेकेंड टाइम सेम एंटीजन जब बॉडी में आएगा तो हमको उसको पहचानने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। घर पे पहली बार कोई मेहमान आता है तो आप उसको नहीं पहचानते हो, वो नया इंसान है। लेकिन जब दूसरी बार सेम इंसान आता है तो आप उसको फटाक से पहचान लेते हो, आपको टाइम नहीं लगता है। उसी तरीके से फर्स्ट टाइम जब कोई एंटीजन आता है तो उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाने के लिए थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन सेकंड टाइम अगर सेम एंटीजन आया आपकी बॉडी में तो इस बार वो बच के नहीं जाएगा, क्योंकि इस बार आप फटाक से इम्यून रिस्पॉन्स करोगे, एंटीबॉडी बनाओगे और उसको तुरंत खत्म कर दोगे। तो ये है चौथा कैरेक्टरिस्टिक्स acquired immunity का, जो कि बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दैट इज इम्यूनोलॉजिकल मेमोरी. तो acquired immunity का हमने इंट्रोडक्शन देखा कि acquired immunity मतलब क्या होता है, बाहर से जो इम्यूनिटी आप अडेप्ट करते हो। acquired immunity के चार फॉलोइंग कैरेक्टर्स हैं। स्पेसिफिसिटी मतलब जैसे हर एक ताले की एक चाबी होती है, वैसे हर एक एंटीजन के लिए अलग एंटीबॉडी होता है। डाइवर्सिटी मतलब ये इम्यूनिटी अलग अलग कैटेगरी के ऑर्गेनिजम्स को पहचान सकती है, लिमिटेड नहीं है, अनलिमिटेड एंटीजन्स को पहचान सकता है acquired immunity.
ये खुद के सेल और दूसरे सेल्स के बीच में आराम से डिस्क्रिमिनेट कर लेते हैं। डिस्क्रिमिनेट करना मतलब अंतर करना कि अपने सेल्स कौन से हैं और बाहर के सेल्स कौन से हैं, डिफ्रेंशिएट करना। और मेमोरी मतलब क्या होता है कि बाहर से कोई भी ऑर्गेनिज्म जब फर्स्ट टाइम आपकी बॉडी में आता है तो आपकी बॉडी उसकी इंफॉर्मेशन स्टोर कर लेती है, ताकि सेकेंड टाइम अगर सेम एंटीजन आपकी बॉडी में आए तो उसके अगेंस्ट रिस्पॉन्स देने के लिए आपको ज़्यादा टाइम ना लगे और आप तुरंत उसको जगह पे ख़त्म कर दो। So these are the four important characteristics of acquired immunity. अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जो कि है टाइप्स ऑफ acquired immunity. आपको स्टार्टिंग पार्ट समझ में आया है पक्का? आगे बढ़ें। और तो आई होप आपको acquired immunity का इंट्रोडक्शन अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, that is types of acquired immunity. Types of acquired immunity के हमको दो टाइप्स बताए गए हैं, एक होता है पैसिव acquired immunity और एक होता है एक्टिव acquired immunity. हम दोनों के एक एक एग्जाम्पल्स देखेंगे कि एक्टिव acquired immunity मतलब क्या और पैसिव acquired immunity मतलब क्या। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इनकी थियोरी के साथ। आपका पहला पॉइंट क्या है? एक्टिव इम्यूनिटी। पहले हम किसके बारे में पढ़ेंगे? एक्टिव इम्यूनिटी के बारे में। एक चीज हमेशा याद रखो, एक्टिव और पैसिव के बीच में क्या डिफरेंस है, ये जो दो वर्ड्स है इनका मीनिंग आपको बहुत ज्यादा समझने की जरूरत है। एक्टिव मतलब क्या होता है? ऐसा प्रोसेस जिसमें आपकी बॉडी एनर्जी यूज करती है, मतलब एटीपी मॉलिक्यूल्स का यूज होता है, जिसमें सेल्स खुद काम करते हैं, उसको हम बोलते हैं एक्टिव प्रोसेस। वो कोई भी प्रोसेस हो, जब भी हम बोलते हैं कि आपकी बॉडी एक्टिव है, एक्टिव है मतलब आपके सेल्स काम कर रहे हैं, आपकी बॉडी में एनर्जी यूज हो रही है, एटीपी मॉलिक्यूल्स का यूज किया जा रहा है। और पैसिव प्रोसेस मतलब क्या होता है, जहां पर आपकी बॉडी खुद कुछ काम नहीं करती है, सब कुछ उसको बाहर से रेडीमेड मिलता है, तो उसको हम बोलते हैं पैसिव प्रोसेस। तो यहाँ पर भी हम एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी को इसी हिसाब से समझेंगे। एक्टिव इम्यूनिटी का मतलब यहाँ पर हमको क्या बताया गया है कि आपकी बॉडी जो है वो खुद आपके बॉडी का प्रोटेक्शन का काम करेगी, मतलब आपके सेल्स जो है वो खुद अपनी इम्यूनिटी इंक्रीज करेंगे ताकि वो बाहर से आने वाले एंटीजन्स से खुद को प्रोटेक्ट कर सके। So that is active immunity. Active immunity के दो एग्जाम्पल दिए गए हैं, एक नेचुरली acquired एक्टिव इम्यूनिटी और एक artificially acquired active immunity. Confuse होने की कोई जरूरत नहीं है, ध्यान से आज का लेक्चर अटेंड करना, आपको लाइफ में कभी इसके बाद कंफ्यूजन नहीं होगा। सो प्लीज मेक श्योर कि ये पंद्रह मिनट आप एकदम ध्यान से फोकस करके ये वीडियो सुनो। तो सबसे पहले एक्टिव acquired immunity का इंट्रोडक्शन देखते हैं। It is, it is the resistance developed by individuals as a result of an antigenic stimulus. क्या बोला मैंने यहाँ पर first point, active acquired immunity मतलब क्या या एक्टिव इम्यूनिटी मतलब क्या? ये एक ऐसी इम्यूनिटी है आपकी बॉडी में तब जनरेट होती है जब आपकी बॉडी में एंटीजन जाता है, मतलब एंटीजेनिक स्टिम्युलस। एंटीजेनिक स्टिम्युलस मतलब क्या? स्टिम्युलेशन मतलब क्या होता है? सिग्नल पहुंचाना। आपकी बॉडी में जैसे ही एंटीजन एंटर करेगा तो आपकी बॉडी सेल्स को एक सिग्नल मिलेगा और उस सिग्नल की मदद से आपकी बॉडी एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करना स्टार्ट करेगी या इम्यूनिटी दिखाना स्टार्ट करेगी, खुद का प्रोटेक्शन स्टार्ट करेगी, रेजिस्टेंस प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं एक्टिव इम्यूनिटी। क्या बोलते हैं उस प्रोसेस को हम? Active immunity. So it is the resistance developed by individuals As a result of an antigenic stimulus. जैसे ही कोई एंटीजन आपकी बॉडी में आया तो आपकी बॉडी को एक सिग्नल मिलता है, एक स्टिम्युलस मिलता है, जिसके वजह से आपकी बॉडी रेजिस्टेंस दिखाने लग जाती है और बाहर से आने वाले सारे एंटीजन्स का रास्ता बंद कर देती है। Okay, it is also known as adaptive immunity. इसको हम adaptive immunity भी बोलते हैं क्योंकि ये बाहर से, मतलब पैदा होने के बाद ये इम्यूनिटी आप खुद अक्वायर कर रहे हो, मतलब आपको ये आपके पेरेंट्स से नहीं मिली है या आपको बाहर से वैक्सीन के थ्रू या आपके खुद के एक्सपीरियंस के थ्रू आपको ये इम्यूनिटी मिली है। Active immunity may be natural और आर्टिफिशियल। तो अब यहाँ पर वो दो टॉपिक्स आते हैं कि ये जो एक्टिव इम्यूनिटी होती है या पैसिव इम्यूनिटी में भी आप सेम एग्जाम्पल देखोगे कि दो टाइप की इम्यूनिटीज देखी जाती हैं। एक्टिव के अंदर भी सेम दो टाइप्स हैं और पैसिव इम्यूनिटी में भी सेम दो टाइप्स हैं। एक्टिव में जो दो टाइप्स हैं वो कौन से हैं? एक नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी और एक आर्टिफिशियली अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी। कौन सी कौन सी है? नेचुरली अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी और आर्टिफिशियली अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे नेचुरल अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी के बारे में। देखो वर्ड्स बहुत लंबे लंबे हैं, बड़े बड़े हैं, लेकिन डरना नहीं है, आपको सारे वर्ड्स का मीनिंग पता है। नेचुरल मतलब क्या होता है? जहां पर आपकी बॉडी नेचुरली नेचर की मदद से, मतलब बिना एनी इंजेक्शन, बिना एनी एक्सटर्नल एंटीबॉडी, बिना किसी बाहर की दवा के जब आपकी बॉडी खुद एंटीबॉडी प्रोड्यूस कर रही है नेचुरल प्रोसेस से, तो उसको हम बोलते हैं नेचुरल। अक्वायर्ड क्यों बोलते हैं? क्योंकि वो बाहर आपके पैदा होने के बाद आप वो इम्यूनिटी ले रहे हो, तो इसीलिए इसको हम बोलेंगे अक्वायर्ड। ओके, अगर वो आपकी मम्मी से पहले से ही पेट के अंदर जब आप थे, वुम्ब में जब आप थे, तभी अगर वो इम्यूनिटी आपको मिल जाती है तो उसको हम बोलते हैं इननेट। लेकिन वो इननेट इम्यूनिटी नहीं है ना, ये इम्यूनिटी तो आप पैदा होने के बाद आपको बाहर से मिल रही है, तो इसको आप हासिल कर रहे हो, इसीलिए इसको हम बोलते हैं acquired immunity. सो नेचुरल मतलब आपकी बॉडी पूरा इसमें काम कर रही है, अक्वायर्ड मतलब बाहर से आप ये इम्यूनिटी ले रहे हो, और एक्टिव क्योंकि आपके बॉडी के सेल्स खुद काम कर रहे हैं, कोई और इसको रेडीमेड इम्यूनिटी नहीं दे रहा है, हमारी बॉडी अपने लिए प्रोटेक्शन खुद बना रही है, इसीलिए ये टाइटल को क्या बोला गया है, नेचुरल अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी। देखो इसका थियरी पढ़ते हैं। Immunity acquired due to infection is called natural active immunity. It is developed after entry of pathogens in the body. It is long lasting immunity. तो यहाँ पर हमको क्या बोला गया है कि ऐसी कोई इम्यूनिटी, ऐसी कोई ताकत, ऐसी कोई रेजिस्टेंस पावर जो आपकी बॉडी में तब जनरेट होती है जब आपकी बॉडी में बाहर से कोई पैथोजन एंटर करे, तो उस इम्यूनिटी को हम बोलते हैं अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी। बाहर से कोई पैथोजन आपकी बॉडी में आएगा तो आपकी बॉडी उसको पहचानेगी कि अच्छा ये एंटीजन है, और उस एंटीजन को देखकर आपकी बॉडी इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करेगी और आपका इम्यून सिस्टम अलग अलग टाइप के सेल्स या अलग अलग टाइप के एंटीबॉडीज बनाना प्रोड्यूस करेगा। तो ऐसी इम्यूनिटी को हम बोलते हैं नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी। नेचुरल क्यों बोलते हैं? क्योंकि नेचुरल प्रोसेस हो रहा है, बाहर से कोई इन्फेक्शन हो रहा है उसके वजह से ये इम्यूनिटी बन रही है। मतलब आपको नेचुरली कोई इन्फेक्शन हो रहा है, जैसे चोट लग गई या चिकन पॉक्स आ जाना, तो ये नेचुरल इन्फेक्शन है।
तो जब नेचुरल इन्फेक्शन के वजह से कोई पैथोजन आपकी बॉडी में एंट्री लेता है, कोई एंटीजन आपकी बॉडी में एंट्री लेता है और उसके वजह से जब आपका इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होता है और कोई एंटीबॉडी बनाता है तो उस इम्यूनिटी को हम बोलते हैं नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी। नेचुरल क्यों बोला? क्योंकि नेचुरल इन्फेक्शन के वजह से हो रही है इम्यूनिटी। और एक्टिव क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि बॉडी खुद, बॉडी के इम्यून सेल्स खुद एंटीबॉडी बना रहे हैं, ओके, या प्रोटेक्शन कर रहे हैं। So immunity acquired due to infection is called natural active immunity. It is developed after entry of pathogens in the body. बाहर से कोई पैथोजन आपकी बॉडी में जब घुसेगा तो उसको हम बोलते हैं natural immunity. It is long lasting immunity. ये इम्यूनिटी बहुत टाइम तक, मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि जब तक आप जिंदा हो तब तक आपकी बॉडी में ये इम्यूनिटी सेव रहेगी, ताकि नेक्स्ट टाइम वो पैथोजन अगर आपकी बॉडी में घुसे तो आपको इन्फेक्शन ना हो सके। So it is a very long lasting immunity. Okay, एक एग्जाम्पल यहाँ पर हमको क्या बताया गया है, person who was who has recovered from attack of measles developed natural acquired immunity to measles for the life time. यहाँ पर मीजल्स का एग्जाम्पल लिया है। मीजल्स मतलब a type of chicken pox. जैसे आपको देवी आती है ना, वैसे ही, मतलब वैसे ही इन्फेक्शन को मीजल्स बोलते हैं। तो जब चिकन पॉक्स इन्फेक्शन होता है या मीजल्स का एग्जाम्पल ले लो, एक बार अगर आपको आपकी लाइफ में मीजल्स का इन्फेक्शन हो गया है या चिकन पॉक्स हो गया है तो आपकी बॉडी में जो नेचुरल इम्यूनिटी बनती है वो नेचुरल इम्यूनिटी जब तक आप मर नहीं जाते तब तक आपकी बॉडी में प्रिजर्व्ड रहती है। तो इसीलिए अगर किसी को लाइफ टाइम में एक बार चिकन पॉक्स हो गया है तो उसको दोबारा नहीं होता है। अब बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि मैम मेरे घर में तो हुआ था किसी को दोबारा, या मैंने सुना है कि मेरे एक फ्रेंड के रिलेटिव्स को हुआ था दो बार। तो कभी-कभी होता है कि आपकी ये इम्यूनिटी वीक पड़ जाती है, जिसके वजह से ये सेम पैथोजन आपको सेकेंड टाइम भी अटैक करता है। लेकिन याद रखो, जब सेकेंड टाइम कोई ऐसा डेडली पैथोजन आपकी बॉडी पे अटैक करेगा और आपकी इम्यूनिटी उसको नहीं पहचान पाएगी, तो उस टाइम पे इंसान का बचना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। और इसी वजह से मोस्टली देखा जाता है कि किसी को अगर सेकेंड टाइम मीजल्स का अटैक हुआ है या चिकन पॉक्स का इन्फेक्शन हुआ है तो उनकी डेथ हो जाती है बहुत सारे केसेस में। सो, इसीलिए हम बोलते हैं कि ये इम्यूनिटी जो होती है बचपन में ही सबको अगर चिकन पॉक्स हो जाए तो अच्छा है। जितने ज़्यादा आप बड़े होते जाओगे आपको उतना ज़्यादा ये बीमारी तकलीफ़ पहुंचाएगी। मतलब जब आप छोटे रहते हो तो आपको इतना तकलीफ़ नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हो, जैसे जैसे आपके टिश्यूज़ एनलार्ज होते जाते हैं, ये इन्फेक्शन आपको उतना ज़्यादा दर्द पहुंचाता है। तो बचपन में ही चिकन पॉक्स इन्फेक्शन हो जाता है तो अच्छा रहता है, ओके, और एक ही बार होना चाहिए ये। सो, क्या बोला गया है, ये कौन से टाइप में आता है? नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी में आता है। नेचुरल क्यों बोला इसको? क्योंकि ये नेचुरल वायरल इन्फेक्शन है, ओके। और एक्टिव इम्यूनिटी क्यों बोला इसको? क्योंकि इसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडी बनती है वो सिर्फ आपकी बॉडी बना सकती है। आपने कभी सुना है कि अगर किसी को देवी आई है, किसी को चिकन पॉक्स आया है तो उसको डॉक्टर के पास लेके जाओ वो ठीक हो जाएगा? बिल्कुल नहीं। उसमें डॉक्टर के पास भी कोई दवाई नहीं रहती है, क्योंकि डॉक्टर ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकता है, बुखार कम होने की दवा दे सकते हैं। क्या कर सकते हैं डॉक्टर? बुखार कम होने की दवा दे सकते हैं। बाकी वो जो इन्फेक्शन है वो ठीक होने के लिए अपना नॉर्मल पीरियड 10 से 12 दिन जितना टाइम लगता है उतना टाइम लगेगा ही लगेगा।
डॉक्टर उस बीमारी को पूरी तरीके से एक दिन में वैनिश नहीं कर सकते, गायब नहीं कर सकते, तो इसीलिए इसको हम बोलते हैं नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी। मतलब ये इम्यूनिटी नेचुरली आपकी बॉडी में बनती है और इसके लिए एंटीबॉडी आपका बॉडी खुद बनाता है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं एक्टिव। तो नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी का फर्स्ट एग्जाम्पल कौन सा है? मीजल्स। मतलब इसका ये एग्जाम्पल याद रखो कि देवी हो जाती है और उसके वजह से हमारी बॉडी में जो इम्यूनिटी बनती है तो उस इम्यूनिटी की वजह से सेकेंड टाइम हमको वो बीमारी नहीं होती है क्योंकि वो मेमोरी में स्टोर हो जाता है। अब सेकेंड टाइप कौन सा है एक्टिव इम्यूनिटी का? देखो मैं बार बार बोल रही हूँ, एक्टिव इम्यूनिटी मतलब आपके इम्यून सेल्स खुद काम कर रहे हैं। सो सेकेंड टाइप कौन सा है? आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल मतलब अब इसमें नेचुरल इन्फेक्शन नहीं होगा, आपको बाहर से ज़बरदस्ती कोई पर्टिकुलर एंटीजन आपकी बॉडी में डाला जाएगा। सो दैट इज वैक्सीन. देखो पढ़ते थियोरी पढ़ते हैं। It is the resistance induced by vaccines. Natural active immunity में क्या किया हमने? उसमें हमने कुछ नहीं किया, डॉक्टर्स ने कुछ नहीं किया, नेचुरल इन्फेक्शन आपको जब हुआ तो आपकी बॉडी ने इम्यूनिटी बनाई, इसीलिए उसको हम नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी बोलते हैं। लेकिन बहुत बार कभी-कभी हमको सामने से बॉडी के अंदर इन्फेक्शन स्प्रेड करना पड़ता है। मतलब कभी-कभी जब किसी को कभी लाइफ में चिकन पॉक्स आए ही नहीं है तो उनको डॉक्टर ज़बरदस्ती चिकन पॉक्स का इंजेक्शन देते हैं ताकि उनको चिकन पॉक्स आए और उनकी बॉडी में नेचुरल इम्यूनिटी क्रिएट हो। ये ऐसा किया जाता है, ओके, ऐसा होता है। आपको अगर पता नहीं था तो मैं बता रही हूँ कि अगर समझो आप 25 साल के हो गए, 30 साल के हो गए और आपको अभी तक एक भी बार लाइफ में चिकन पॉक्स नहीं आया है तो आपको बाहर से दवा दी जाएगी, मतलब बाहर से आपकी बॉडी में ये चिकन पॉक्स का वायरस इंजेक्ट किया जाएगा, जिसके वजह से आपकी बॉडी उस चिकन पॉक्स वायरस को पहचाने और उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करे, तो नेचुरल इम्यूनिटी आपकी बॉडी में प्रोड्यूस होगी। सो, यहाँ पर आर्टिफिशियल इम्यूनिटी में क्या बोला गया है? आर्टिफिशियल बोला है मतलब बाहर से होगा। तो इसमें आपको वैक्सीन दिया जाता है। वैक्सीन मतलब क्या होता है, अब भी मैंने आपको बताया था, वैक्सीन एक ऐसा फ्लूइड होता है, एक ऐसा लिक्विड रहता है जिसके अंदर हम डेड एंटीजन डालते हैं। पोलियो वैक्सीन में dead polio virus, hepatitis vaccine में dead hepatitis virus, cholera vaccine में डेड कोलेरा वायरस। तो जो भी वैक्सीन रहता है ना उसके अंदर हम डेड एंटीजन डालते हैं। डेड एंटीजन बोलो या ऐसा एंटीजन जिसको आपने पूरी तरीके से वीक कर दिया है, मतलब जो एंटीजन हम वैक्सीन में डालते हैं, वैक्सीन कैसे बनती है इसके बारे में आप बायोटेक्नोलॉजी चैप्टर में पढ़ोगे। आपके टेक्स्ट बुक का जो ट्वेल्थ चैप्टर है उसमें डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया गया है वैक्सीन कैसे बनती है। तो वैक्सीन कैसे बनती है, वैक्सीन के अंदर आप डेड एंटीजन डालते हो, डेड है बोल सकते हो या फिर कोई कोई एंटीजन को हम डेड नहीं करते हैं, कुछ कुछ एंटीजन कैसे होते हैं, वीक होते हैं, इतने ज़्यादा वीक होते हैं कि वो डेड के बराबर ही होते हैं, मतलब बोलते हैं ना कोमा में चले गए वो एंटीजन। तो उन एंटीजन का दूसरा नाम क्या है, अटीन्यूएटेड। उनको हम क्या बोलते हैं, अटीन्यूएटेड। आप कहीं पर ये वर्ड पढ़ोगे तो कंफ्यूज मत होना, अटीन्यूएटेड का मतलब क्या होता है, वीक एंटीजन, जिनको आपको आपने पूरी तरीके से पैरालाइज कर दिया है।
जो जिंदा होके भी मरे बराबर है, मतलब जो कुछ काम नहीं कर सकते, तो उनको हम बोलते हैं अटीन्यूएटेड एंटीजन। तो वैक्सीन के थ्रू क्या किया जाता है, आपकी बॉडी में जब वैक्सीन एंटर होगी, तो मैंने अभी आपको बताया था कि जब आपको वैक्सीन देते हैं तो आपकी बॉडी को क्या रियलाइज़ होता है कि मेरी बॉडी में बाहर से कोई फॉरेन एंटीजन आया है, तो आपका इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है तो वो क्या प्रोड्यूस करता है, इम्यूनिटी प्रोड्यूस करता है, मतलब पर्टिकुलर टाइप के एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है। और ये इम्यूनिटी इस एंटीजन के ऊपर जाके अटैक करती है। अगर ये एंटीजन डेड है तो कुछ फ़ायदा नहीं है, लेकिन इससे एक फ़ायदा क्या हुआ कि हमारे दिमाग में ये इन्फॉर्मेशन स्टोर हो गई कि अच्छा अब ये एंटीजन आया तो मुझे ये इम्यूनिटी बनाना है, मतलब ये एंटीबॉडी बनाना है। तो सिर्फ मेमोरी स्टोर करने के लिए आपको ज़बरदस्ती बाहर से वैक्सीन दी जाती है, ताकि मतलब बोलते हैं ना एक ट्रायल राउंड दिया जाता है। जैसे देखो आपके स्कूल में फायर ड्रिल की ट्रेनिंग होती है, मतलब अगर आग लग गई तो आप कैसे स्कूल से बाहर निकलोगे उसकी ट्रेनिंग दी जाती है, ताकि अगर लाइफ में कभी सच में आग लग जाए तो आप उस टाइम पे पैनिक ना करो। आपको ट्रेनिंग दी जाती है कि जब ऐसी सिचुएशन सच में आए तो आप उसको कैसे हैंडल करो। इसी तरीके से हम अपनी बॉडी को भी ट्रेनिंग देते हैं, हम अपनी बॉडी को रेडी करते हैं कि अगर बाहर से कोई वायरस आया तो उससे लड़ने के लिए हमारी बॉडी पहले से रेडी रहनी चाहिए। इसीलिए हम बॉडी के अंदर पहले डेड एंटीजन देते हैं कि देखो, मतलब ऑब्वियस सी बात है, ज़बरदस्ती किसी को बीमार करने के लिए हम उसकी बॉडी में लाइव एंटीजन नहीं भेजेंगे, हम डेड एंटीजन इसलिए भेजते हैं ताकि बॉडी उसको पहचाने, उसको समझे, उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करे, इम्यूनिटी प्रोड्यूस करे, ताकि सच में अगर कभी लाइव एंटीजन आपकी बॉडी में आया तो आपकी बॉडी के पास वो इन्फॉर्मेशन पहले से स्टोर रहेगी कि हाँ इस टाइप का एंटीजन पहले भी आ चुका है, तो आपकी बॉडी उसके अगेंस्ट फटाक से रिएक्ट करेगी और रिस्पॉन्स दे देगी। सो, देखो यहाँ पे क्या बोला गया है आर्टिफिशियल acquired immunity में, it is the resistance induced by vaccines, मतलब ये रेजिस्टेंस वैक्सीन्स की मदद से आपकी बॉडी में प्रोड्यूस किया जाता है। आर्टिफिशियल इसीलिए बोला गया है क्योंकि यहाँ पर आप बाहर से ज़बरदस्ती खुद एंटीजन डाल रहे हो बॉडी में। Vaccine is introduced into the body to stimulate the formation of antibodies by the immune system. हम अपनी बॉडी में ये वैक्सीन क्यों इंजेक्ट करते हैं? Vaccine is introduced into the body, मतलब वैक्सीन को हम बॉडी में डालते हैं ताकि हमारी बॉडी में एंटीबॉडी प्रोडक्शन स्टिमुलेट हो सके। स्टिमुलेट करना मतलब स्टार्ट करना, सिग्नल पहुंचाना। सो वैक्सीन बॉडी में जाएगी तो हमारा इम्यून सिस्टम स्टिमुलेट हो जाएगा और इम्यून सिस्टम स्टिमुलेट होके क्या करेगा, इम्यूनिटी बनाएगा। इम्यूनिटी मतलब एंटीबॉडी प्रोड्यूस करेगा जिससे हमारी बॉडी खुद को प्रोटेक्ट करती है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं हमको, वैक्सीन के कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जो आप सबने अपनी लाइफ में ले लिए हैं, ऑलरेडी ले लिए हैं। Okay, polio vaccine, BCG vaccine, जब आप पैदा होते हो तो आपको तीन महीने के अंदर ये बीसीजी वैक्सीन दिया जाता है, bacillus cholerae and Guerin vaccine. Polio vaccine जो है, पोलियो वैक्सीन भी सबको दिया जाता है दस साल बारह साल की उम्र तक के बच्चों को।
And such immunity may be temporary और परमानेंट। कभी कभी ये इम्यूनिटी किसी किसी की बॉडी में परमानेंटली काम करती है, कभी कभी कुछ कुछ केसेस में ये इम्यूनिटी टेम्पररी साबित होती है, क्योंकि ऐसे बहुत सारे एक्सेप्शनल केसेस देखे गए हैं जहां पर पोलियो वैक्सीन देने के बावजूद भी उस इंसान को पोलियो की बीमारी हो जाती है। तो आप सोचोगे मेरे बच्चे ने तो पूरा, मतलब मेरे फ्रेंड ने तो इतना टाइम तक पोलियो का वैक्सीन लिया, फिर भी इसको कैसे ये बीमारी हो गई, इसकी बॉडी में तो पहले से इम्यूनिटी रेडी था ना, तो ये कैसे बीमार हो गया। तो कुछ कुछ एक्सेप्शनल केसेस में होता है कि वो इम्यूनिटी किसी पर्टिकुलर साल तक ही काम करती है, उसके बाद वो इनएक्टिव हो जाती है। तो उन वैक्सीन्स को एक्टिव रखने के लिए हम बूस्टर डोज लेते हैं। क्या लेते हैं? Booster doses. बूस्टर डोजेस मतलब अगर कोई इम्यूनिटी खत्म हो गई है तो उसको वापस से रीएक्टिवेट करो। ओके, ऑल राइट, तो ये था एक्टिव इम्यूनिटी के बारे में। एक्टिव इम्यूनिटी में हमने क्या पढ़ा? एक्टिव इम्यूनिटी मतलब ऐसी इम्यूनिटी जिसमें आपके सेल्स खुद काम करते हैं। एक्टिव इम्यूनिटी के दो एग्जाम्पल है, नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी और आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी। नेचुरल में आपको इन्फेक्शन नेचुरली होता है और आपकी बॉडी उसके लिए खुद काम करके एंटीबॉडी प्रोड्यूस करती है, जैसे कि मीजल्स या चिकन पॉक्स। और आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी में क्या होता है, आपको ज़बरदस्ती बाहर से वैक्सीन दी जाती है, वैक्सीन के अंदर डेड एंटीजन है, तो उस डेड एंटीजन को देखकर आपका इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होगा और वो एंटीबॉडी बनाएगा। हमारा फोकस क्या है, बॉडी में एंटीबॉडी बनना चाहिए, चाहे वो नेचुरली हो चाहे आर्टिफिशियली हो, ताकि उसका मेमोरी हम स्टोर कर सके, हमारे सेल्स स्टोर करके रख सके, ताकि कभी वापस से अगर वो एंटीजन आपकी बॉडी में आए तो आपको सेकेंड टाइम बीमार ना कर पाए। आपके घर में एक बार चोर आ जाता है तो दूसरी बार आप सीसीटीवी लगा लेते हो घर के बाहर, ताकि सेम चोर अगर वापस दूसरी बार आए या कोई और भी अगर बॉडी में दूसरी बार आए तो उसको पहचान सको आप। हमारे साथ एक बार कुछ बुरा हो जाता है तो हम सेकेंड टाइम अच्छे से सारा प्रिकॉशंस लेके रखते हैं ना, वैसे हमारी बॉडी भी करती है। ओके, तो हमारे पास एक बार इन्फॉर्मेशन स्टोर हो गई तो अब नेक्स्ट टाइम अगर वो पैथोजन आएगा तो हम उसको आसानी से किल कर सकेंगे। So this was about active immunity. आपको अच्छे से समझ में आया है एक्टिव इम्यूनिटी पक्का? अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़े। ऑल राइट, तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है पैसिव इम्यूनिटी। पैसिव इम्यूनिटी मतलब क्या होता है? ये एक ऐसी इम्यूनिटी है जहां पर आपकी बॉडी खुद कुछ काम नहीं करती है, आपकी बॉडी आपकी बॉडी को रेडीमेड एंटीबॉडी दिया जाता है। एक्टिव इम्यूनिटी में हम क्या पढ़ रहे थे, हमारी बॉडी बेचारी खुद मेहनत करती है, खुद एंटीबॉडी बनाती है और खुद को प्रोटेक्ट करती है। लेकिन पैसिव इम्यूनिटी में क्या होता है, आपकी बॉडी के सेल्स कुछ नहीं करते हैं, आपकी बॉडी के सेल्स को बाहर से रेडीमेड एंटीबॉडी प्रोवाइड किया जाता है। तो पैसिव इम्यूनिटी के भी दो एग्जाम्पल है, एक नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी और एक आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी। सबसे पहले पैसिव इम्यूनिटी का थ्योरी देख लेते हैं। Passive immunity is acquired when readymade antibodies are received by the body cells. मतलब बाहर बाहर किसी और की बॉडी में एंटीबॉडी बनाया और वो डायरेक्ट रेडीमेड एंटीबॉडी को हमने अपनी बॉडी में डाला, तो इसको हम बोलते हैं पैसिव इम्यूनिटी। मतलब खुद को कुछ मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। फॉर मतलब इसका मतलब क्या है, ये सेंटेंस का मीनिंग क्या है, that is body cells do not take any active part in the production of immunity. जो मैंने आपको अभी बोला कि आपकी बॉडी सेल्स खुद कुछ नहीं करती है, उसको सब कुछ रेडीमेड मिलता है।
Passive immunity can be acquired either naturally और आर्टिफिशियली। तो ये जो पैसिव इम्यूनिटी है ये नेचुरली भी आ सकती है आपकी बॉडी में या आर्टिफिशियली भी आ सकती है। नेचुरली और आर्टिफिशियली दोनों का एक एक एग्जाम्पल दिया है, पढ़ते हैं। नेचुरली अक्वायर्ड एक्टिव इम्यूनिटी का यहाँ पर, sorry, naturally acquired passive immunity का यहाँ पर क्या एग्जाम्पल दिया गया है? Before birth maternal antibodies are transferred from mother to fetus through placenta. After birth antibodies are transferred from mother to infant through colostrum and continue throughout the period of breastfeeding. The antibodies received by baby from mother remain in the body for a short time and therefore natural acquired passive immunity is short-lived. इसका मतलब क्या, आपने अगर वो वीडियोस देखा है, आपके Biology का जो सेकंड चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, वो चैप्टर हमने कंप्लीट कर लिया है। हमारे चैनल पर जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन ओपन करो और वहाँ पर reproduction in lower and higher animals वाला चैप्टर ओपन करो। वहाँ पर ऑलरेडी सारे वीडियोस रिकॉर्ड करके अपलोड कर दिए गए हैं। चैप्टर का वेटेज बहुत ज़्यादा है तो अच्छे से पढ़ो। उस चैप्टर में मैंने बताया है कि जब मदर प्रेग्नेंट होती है, जब मदर के वुम्ब में फीटस होता है, तो मदर और फीटस के बीच में एक प्लेसेंटा होता है। वो प्लेसेंटा क्या करता है, मदर के, वो प्लेसेंटा मदर के सारे न्यूट्रिएंट्स को फीटस तक पहुंचाता है। तो अगर समझो कि फीटस को मतलब मदर को कोई बीमारी हुई है, तो मदर की बॉडी ने उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी बनाया और वही एंटीबॉडी उसने फीटस तक पहुंचाया। मतलब जब मदर प्रेग्नेंट होती है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ, जब मदर प्रेग्नेंट होती है तो मदर क्या करती है, अपना एंटीबॉडी फीटस तक पहुंचाती है। मदर अपना एंटीबॉडी किसको देती है, फीटस को देती है। किसके थ्रू देती है, प्लेसेंटा के थ्रू। किसके थ्रू देती है, प्लेसेंटा। मतलब मदर और बच्चे के बीच में जो वो कॉर्ड होता है, जिसको नाड़ी बोलते हैं ना, अम्बिलिकल कॉर्ड, उस अम्बिलिकल कॉर्ड की मदद से मदर अपना एंटीबॉडी फीटस तक पहुंचाती है। मतलब यहाँ पर भी फीटस को खुद कुछ नहीं करना पड़ा, उसको खुद को मेहनत नहीं लेनी पड़ी, उसको रेडीमेड एंटीबॉडी किधर से मिला, मदर से मिला। जब मतलब बच्चा पेट में था तभी भी उसको एंटीबॉडी मदर प्रिपेयर करके दे रही है। और जब बच्चा पैदा हो जाता है, आफ्टर बर्थ, जब बच्चा पैदा हो जाता है तो मदर का जो फर्स्ट मिल्क रहता है, मदर का जो फर्स्ट मिल्क रहता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, मदर का जो फर्स्ट मिल्क होता है येलो कलर का, उसको हम क्या बोलते हैं, कोलोस्ट्रम। क्या बोलते हैं मदर के फर्स्ट मिल्क को हम कोलोस्ट्रम, जो पीला कलर का होता है, जिसको पहले के लोग गांव वगैरह साइड में फेंक देते थे। मतलब वो लोग बोलते थे ये गंदा दूध है, ये बच्चे को नहीं पिलाना चाहिए, बट एक्चुअली वो सबसे हेल्दी मिल्क होता है। मदर का जो फर्स्ट मिल्क होता है वो सबसे हेल्दी मिल्क होता है, क्योंकि उसमें कौन सा एंटीबॉडी होता है, आई जी ए। कौन सा इम्यूनोग्लोबुलिन होता है उसमें, आई जी ए। ये आई जी ए एंटीबॉडी बच्चे को, जब वो बच्चा पैदा होगा ना, जब वो मदर के वुम से बाहर आएगा, तो बाहर के जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो सारे ऑर्गेनिज्म बच्चे के ऊपर एकदम से अटैक करेंगे।
तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए बच्चे के आजू बाजू में जो कवच बन जाता है, मतलब बेसिकली बच्चे को हर बीमारी से प्रोटेक्ट करने के लिए ये आईजीए एंटीबॉडी बहुत मदद करता है। तो जब तक बच्चा पेट में था, जब तक बच्चा मदर के वुम्ब में था, तब तक उसको एंटीबॉडी मदर से मिल रहा था। और जब बच्चा पैदा हो गया तो अब बच्चे को एंटीबॉडी किधर से मिल रहा है? बच्चे को एंटीबॉडी किधर से मिल रहा है? मदर के मिल्क से मिल रहा है। किधर से मिल रहा है ये एंटीबॉडी? मदर के मिल्क से मिल रहा है। मतलब पैदा होने के बाद भी बच्चे को कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, और जब वो बच्चा वुम में था तभी भी उसको कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ रही थी। मतलब यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि फीटस को खुद को कुछ नहीं करना पड़ रहा है, उसको सब कुछ रेडीमेड मिल रहा है। So this is an example of passive immunity. और इसको हम नेचुरल क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये दोनों ही प्रोसेस नेचुरल है। बर्थ प्रोसेस मतलब pregnancy process is also natural, and ये मिल्क जो होता है ये सिर्फ मदर के ब्रेस्ट से ही निकलता है, इसको आर्टिफिशियली प्रोड्यूस नहीं कर सकते। So this milk is also a natural product, इसीलिए इसको हम बोलते हैं नेचुरल अक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी। क्या बोलते हैं इसको हम? नेचुरल अक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी, जिसका एग्जाम्पल है मदर बिफोर प्रेगनेंसी, मतलब before birth and after birth. जब तक बच्चा फीटस के फॉर्म में है, वुम्ब में है, तब तक एंटीबॉडीज उसको मदर से मिलेंगी प्लेसेंटा के थ्रू। और जब बच्चा पैदा हो जाता है तो उसको थोड़े टाइम तक प्रोटेक्ट रखने के लिए वापस कौन एंटीबॉडी देता है? मदर के मिल्क से मिलती है। मतलब दोनों ही बार उसको एंटीबॉडी मदर से ही मिल रही है, एक बार प्लेसेंटा के थ्रू मिल रही है और एक बार मदर के फर्स्ट मिल्क जो कोलेस्ट्रम होता है उसके थ्रू मिल रही है। कोलेस्ट्रम से कौन सा एंटीबॉडी मिलता है? आईजीए। प्लीज मेक श्योर ये आप अच्छे से पढ़ो, एंट्रेंस में आता है ये क्वेश्चन। तो ये एग्जाम्पल था आर्टिफिशियली अक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी का, आर्टि sorry naturally acquired passive immunity का। नेचुरली क्योंकि नेचुरल प्रोसेस से हो रहा है ये, और पैसिव क्योंकि यहाँ पर फीटस को खुद को कुछ नहीं करना पड़ रहा है, उसको सब कुछ रेडीमेड मिल रहा है। सो लास्ट में क्या दिया गया है? It is a very short lived passive immunity, मतलब ये बहुत छोटे थोड़े टाइम के लिए ही काम करती है। ये जो आफ्टर बर्थ बच्चे के पैदा होने के बाद जो उसको इम्यूनिटी मिलती है ना कोलोस्ट्रम से, वो बहुत कम टाइम, मतलब थोड़े दिन के लिए ही वो इम्यूनिटी हेल्प करती है। उसके बाद तुरंत बच्चे को अलग अलग इंजेक्शंस दिए जाते हैं, क्योंकि ये वाला इम्यूनिटी बच्चे को लाइफ टाइम प्रोटेक्ट नहीं करेगा, सिर्फ थोड़े टाइम के लिए ही प्रोटेक्ट करेगा। तो ये पॉइंट याद रखो, नेचुरल वाला जो एक्टिव इम्यूनिटी था वो लॉन्ग लास्टिंग होता है, वो लाइफ टाइम के लिए रहता है, लेकिन natural passive immunity short time के लिए रहता है। दोनों के बीच का डिस्टिंग्विश आपको याद रहना चाहिए। अब आगे देखो सेकेंड पॉइंट में क्या बताया गया है, artificially acquired passive immunity. Artificially acquired passive immunity में क्या होगा? पैसिव है मतलब यहाँ पर भी आपको रेडीमेड एंटीबॉडी मिलेगी, आपको खुद को कुछ एंटीबॉडी नहीं बनाना पड़ेगा। लेकिन इस केस में आर्टिफिशियल हो रहा है। आर्टिफिशियल मतलब क्या किया जाएगा? The immunity is developed by injecting previously prepared antibodies using serum from humans और animals.
For example, antibodies obtained from hyper immunized horses are injected to humans against rabies and pathogens etcetera. It is also short lived. क्या बोला गया है यहाँ पर हमको कि ये एक ऐसी इम्यूनिटी है, ध्यान से सुनो, आर्टिफिशियल पैसिव की मैं बात कर रही हूँ। किसकी बात कर रही हूँ? आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी की मैं बात कर रही हूँ। इस केस में हमारी बॉडी में रेडीमेड एंटीबॉडी इंजेक्ट किया जाता है। क्या किया जाता है? रेडीमेड एंटीबॉडी इंजेक्ट किया जाता है। वो रेडीमेड एंटीबॉडी कैसे बनाते हैं? समझो मैं एक हॉर्स का एग्जाम्पल ले रही हूँ, आपकी टेक्स्ट बुक में जो एग्जाम्पल दिया गया है। हम क्या करेंगे, हम इस हॉर्स में रेबीज का वायरस डाल देंगे। इस हॉर्स में क्या डालेंगे? रेबीज वायरस इंजेक्ट करेंगे। हॉर्स के अंदर हमने रेबीज वायरस इंजेक्ट किया। अब हॉर्स क्या हो गया, जब हॉर्स के अंदर रेबीज वायरस गया तो हॉर्स का इम्यून सिस्टम हाइपर एक्टिव हो गया। हॉर्स का इम्यून सिस्टम क्या हो गया? एक्टिवेट हो गया। सो हॉर्स के इम्यून सिस्टम को हम बोलेंगे हाइपर इम्यूनाइज्ड। क्या बोलेंगे हॉर्स के इम्यून सिस्टम को हम? हाइपर इम्यूनाइज्ड। मतलब किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म में जब बाहर का फॉरेन एंटीजन जाता है तो उसका बॉडी एक्टिव हो जाता है, उसका इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाता है। तो जब रेबीज वायरस हॉर्स की बॉडी में इंजेक्ट किया गया तो हॉर्स का इम्यून सिस्टम हाइपर इम्यूनाइज्ड हो गया। हाइपर होना मतलब एक्टिव हो जाना। तो हॉर्स ने हाइपर इम्यूनाइज्ड होकर, मतलब हॉर्स की बॉडी ने हाइपर इम्यूनाइज्ड होकर कुछ एंटीबॉडीज बनाए। क्या बनाए हॉर्स की बॉडी ने हाइपर इम्यूनाइज्ड होकर? यहाँ पर कुछ एंटीबॉडीज बनाए। अब ये एंटीबॉडी हम हॉर्स की बॉडी से निकालेंगे और ह्यूमन की बॉडी में डालेंगे। ये बॉडी हम क्या करेंगे, ये एंटीबॉडी हम हॉर्स के ब्लड से निकालेंगे और इसको हम ह्यूमंस के ब्लड में डालेंगे, ताकि ह्यूमंस को किससे प्रोटेक्शन मिल सके, रेबीज वायरस से उनको प्रोटेक्शन मिल सके। तो यहाँ पर हमने क्या किया, ये एंटीबॉडी हमने कहाँ से बनाया, ये एंटीबॉडी हमने बनाया हॉर्स से। मतलब ये एंटीबॉडी किसी और की बॉडी में बनाया और फिर उसकी बॉडी से एंटीबॉडी निकाल के उसको ह्यूमंस में डाला, ताकि सेम वायरस ह्यूमंस को बीमार ना कर सके। तो यहाँ पर हमारी बॉडी खुद कुछ मेहनत नहीं कर रही है, बेचारे हॉर्स ने सारी मेहनत की और उसका फ़ायदा उठाया ह्यूमंस ने। तो इसको हम बोलते हैं artificial acquired passive immunity. Horse के ऊपर हमने रेबीज डाला, या फिर दूसरा एग्जाम्पल क्या दिया गया है, रेबीज पैथोजन या कोई भी ऐसा पर्टिकुलर पैथोजन जिसका वैक्सीन, मतलब जिसका एंटीबॉडी आप पहले किसी और एनिमल में बनाते हो और फिर उस एनिमल से निकाल के आप अपनी बॉडी में डालते हो। समझ में आया आपको क्या बोला गया है यहाँ पर कि ये रेबीज का एक एग्जाम्पल लिया, इसको हमने हॉर्स की बॉडी में डाला तो हॉर्स का इम्यून सिस्टम एक्टिव हो गया और हॉर्स के इम्यून सिस्टम ने एक एंटीबॉडी बनाई। अब ये सेम एंटीबॉडी हम अपनी बॉडी में डालते हैं क्योंकि हॉर्स का जीन और ह्यूमंस का जीन काफ़ी हद तक मैच करता है। तो रेबीज इन्फेक्शन जो हॉर्स में हुआ था वो इन्फेक्शन ह्यूमंस में देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ह्यूमंस के पास हमने पहले ही रेडीमेड एंटीबॉडीज प्रोवाइड कर दी है।
तो इसको हम बोलते हैं आर्टिफिशियली अक्वायर्ड पैसिव इम्यूनिटी। क्या बोलते हैं इसको हम? Artificially acquired passive immunity. और ये इम्यूनिटी भी शॉर्ट टर्म के लिए होती है, शॉर्ट लिव्ड होती है, मतलब ज़्यादा टाइम तक नहीं काम करती है। जितनी बार आपको कुत्ता काटेगा उतनी बार आपको ये एंटीबॉडी लेनी पड़ेगी, क्योंकि उतनी बार आपको रेबीज इन्फेक्शन होने के चांसेस हैं। So it is very short lived and it sustains only for a short period of time. तो आज हमने कौन सा कौन सा टॉपिक कवर किया? हमने पूरा acquired immunity के बारे में समझा। Acquired immunity मतलब बाहर से जो इम्यूनिटी आप अडेप्ट करते हो उसको acquired immunity बोलते हैं। उसके चार स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़े। It it is very specific, diversity, अलग अलग ऑर्गेनिजम्स को रिकॉग्नाइज करता है। फिर थर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़ा discrimination between own cells and outer cells, other cells. और फोर्थ पॉइंट हमने पढ़ा मेमोरी, मतलब ये जो acquired immunity के सेल्स होते हैं ये मेमोरी स्टोर करके रख लेते हैं। ओके, फिर उसके बाद हमने पढ़ा acquired immunity के दो टाइप्स, एक एक्टिव इम्यूनिटी, एक पैसिव इम्यूनिटी। एक्टिव इम्यूनिटी मतलब जहां पर आपकी बॉडी खुद मेहनत करके एंटीबॉडी बनाती है और उसका इंफॉर्मेशन स्टोर कर लेती है। जो इंफॉर्मेशन आपके मेमोरी सेल्स के पास स्टोर हो जाती है, मतलब जो आपके इम्यून सिस्टम के मेमोरी सेल्स होते हैं, मैं ब्रेन के मेमोरी सेल्स की बात नहीं कर रही हूँ, जो इम्यून सिस्टम के मेमोरी सेल्स होते हैं मतलब टी सेल्स और बी सेल्स, इनके पास जो इन्फॉर्मेशन स्टोर हो जाती है तो वो इम्यूनिटी लॉन्ग लास्टिंग होती है, वो लाइफ टाइम तक काम करती है। और जो इम्यून सिस्टम सिर्फ जिनका मेमोरी इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं कर पाता है वो इम्यूनिटी शॉर्ट टाइम के लिए होती है, जैसे passive immunity. Active immunity is for long time and passive immunity is for short time. Active immunity के हमने दो टाइप देखे, नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी और आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी। इसको लिख लेते हैं। देखो acquired immunity के हमने दो अलग अलग टाइप्स देखे, दो अलग अलग टाइप्स कौन से कौन से देखे हमने, मेरे साथ लिखते जाओ। जो बच्चे बोलते हैं ना मैम नोट्स बनाने में प्रॉब्लम होती है, तो इस तरीके से आप शॉर्ट नोट्स फटाफट बना सकते हो। Acquired immunity के हमने दो टाइप देखे, एक हमने देखा एक्टिव इम्यूनिटी और एक हमने देखा पैसिव इम्यूनिटी। एक्टिव इम्यूनिटी में हमने वापस से दो टाइप्स देखे, कौन से दो टाइप्स देखे? एक नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी और एक artificial active immunity. Natural active immunity में हमने कौन सा एग्जाम्पल देखा? नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी में हमने एग्जाम्पल देखा मीजल्स का। इसमें क्या होता है, आपको नेचुरल इन्फेक्शन होता है जिसके वजह से आपकी बॉडी में नेचुरली एंटीबॉडी प्रोड्यूस होती है और उसकी इंफॉर्मेशन आपकी बॉडी में हमेशा के लिए स्टोर हो जाती है, तो ये इम्यूनिटी लॉन्ग लिव्ड होती है। ये एग्जाम्पल है, मीजल्स एग्जाम्पल है। और ये इम्यूनिटी क्या होती है? लॉन्ग लिव्ड होती है। आर्टिफिशियल इम्यूनिटी का एग्जाम्पल हमने क्या देखा? आर्टिफिशियल इम्यूनिटी का हमने एग्जाम्पल देखा वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन में हम क्या करते हैं, यहाँ पर नेचुरल कुछ प्रोसेस नहीं हो रहा है, यहाँ पर ज़बरदस्ती हम बॉडी के अंदर डेड एंटीजन डालते हैं जिसके वजह से हमारी बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी प्रोड्यूस करे और अपनी इंफॉर्मेशन स्टोर कर ले। तो ये इम्यूनिटी भी क्या होती है? लॉन्ग लिव्ड होती है। कौन सी होती है? Long lived. इसका एग्जाम्पल क्या देखा हमने? इसका एग्जाम्पल हमने देखा polio vaccine, BCG vaccine, etcetera etcetera. ठीक है, फिर उसके बाद हमने देखा पैसिव इम्यूनिटी के बारे में। पैसिव इम्यूनिटी में भी दो टाइप्स हमने देखे, एक नेचुरल और एक आर्टिफिशियल। नेचुरल और आर्टिफिशियल में हमने क्या देखा कि यहाँ पर पैसिव इम्यूनिटी मतलब क्या होगा कि यहाँ पर सेल्स को खुद कुछ नहीं करना है, मतलब आपकी बॉडी को खुद कुछ मेहनत नहीं करनी है। यहाँ पर नेचुरल इम्यूनिटी में हमने क्या एग्जाम्पल देखा कि जो मदर होती है बिफोर बर्थ बच्चे को सारा एंटीबॉडी कहाँ से मिल रहा है, मदर से मिल रहा है। सारा एंटीबॉडीज किधर से मिल रहा है, मदर से मिल रहा है। और आफ्टर बर्थ भी उसको सारा एंटीबॉडीज कहाँ से मिल रहा है, मतलब before birth and after birth दोनों ही बार उसको सारे एंटीबॉडीज रेडीमेड मदर से ही मिल रहे हैं। बिफोर बर्थ वो एंटीबॉडी कहाँ से मिल रहा है, प्लेसेंटा से। मतलब जब बच्चा फीटस के फॉर्म में पेट में है तो मदर अपना एंटीबॉडी कैसे पहुंचा रही है बच्चे तक, प्लेसेंटा की मदद से पहुंचा रही है। और जब बच्चा पैदा हो जाता है तो पैदा होने के बाद मदर उसको क्या पिलाती है, अपना मिल्क पिलाती है, जिसको हम बोलते हैं कोलोस्ट्रम, फर्स्ट मिल्क। जो फर्स्ट मिल्क होता है, पहला दूध पैदा होने के बाद जो तुरंत जो मिल्क निकलता है उसको हम बोलते हैं कोलोस्ट्रम। उसमें एक स्पेशल एंटीबॉडी होती है दैट इज IgA। उस एंटीबॉडी की वजह से बच्चे को बहुत ज़्यादा ताकत मिलती है। तो ये दोनों ही केसेस में बच्चे को रेडीमेड एंटीबॉडी मिल रहा है, उसको खुद को कुछ नहीं करना पड़ रहा है, इसीलिए इसको हम बोलते हैं पैसिव। और ये नेचुरल प्रोसेस हो रहा है, तो ये हो गया आपका नेचुरल पैसिव acquired immunity. और इसके लिए फिर आप यहाँ पर क्या लिखोगे, it is in this case both in both the cases the antibodies are provided to the child from mother. मतलब आर्टिफिशियली आर्टिफिशियली नहीं, मतलब मदर ने खुद एंटीबॉडीज बनाया और बच्चे को दिया प्रेगनेंसी के टाइम पे भी और आफ्टर बर्थ भी। और इसका एक पॉइंट क्या है important, that it is short lived, ये सिर्फ थोड़े टाइम के लिए ही होती है, ओके, क्योंकि बच्चा थोड़े टाइम के बाद दूध पीना बंद कर देता है और कोलोस्ट्रम हमेशा नहीं निकलता है। कोलोस्ट्रम स्टार्टिंग के एक दिन या दो दिन तक ही निकलता है। जब तक कोलोस्ट्रम निकलेगा तब तक इम्यूनिटी मिलेगी, जैसे कोलोस्ट्रम निकलना बंद हो जाएगा तो थोड़े दिन के बाद उसकी इम्यूनिटी भी खत्म हो जाएगी, तो बाहर से फिर उसको इंजेक्शंस लेने पड़ेंगे, जो जिसको हम बोलते हैं वैक्सीनेशन। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्या आता है आर्टिफिशियली acquired immunity में। आर्टिफिशियली acquired immunity का एग्जाम्पल ये हॉर्स वाला, जहाँ पर हम किसी आउटर मतलब अदर ऑर्गेनिज्म में हम एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं। क्या करते हैं हम, अदर ऑर्गेनिज्म में एंटीबॉडी प्रोड्यूस करते हैं और फिर वही एंटीबॉडी ह्यूमंस में इंजेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमारे ह्यूमंस को कुछ मेहनत करनी पड़ी क्या? नहीं करनी पड़ी। यहाँ पर ह्यूमंस को कुछ मेहनत नहीं करनी पड़ी, जिसका एक एग्जाम्पल क्या है, antibodies produced in horses against rabies pathogen. किसका एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ पर, रेबीज पैथोजन का एग्जाम्पल दिया गया है, जिसके अगेंस्ट जो एंटीबॉडी हमने हॉर्स के अंदर बनाई वही एंटीबॉडी हमने ह्यूमंस में डाली ताकि ह्यूमंस को कुछ मेहनत भी ना करना पड़े और उनका फायदा भी हो जाए। तो ये था आपका acquired immunity का total detailed explanation. I hope आपको समझ में आया होगा। देखो पाँच मिनट भी नहीं लगे ये नोट्स बनाने में। इसी तरीके से आपको नोट्स बनाना है। आप लोग जब नोट्स बनाते हो ना तो आप लोग कहानी लिखने लग जाते हो, ऐसा हुआ फिर ऐसा हुआ फिर ऐसा हुआ। डिटेल में नोट्स बनाना ज़रूरी है, लेकिन हर जगह डिटेल में मत लिखो। जहाँ पर आप चार्ट बना सकते हो वहाँ चार्ट बनाओ, जहाँ पर डायग्राम की मदद से आप नोट्स बना सकते हो वहाँ डायग्राम बनाओ। अलग अलग मेथड्स यूज़ करो, हर जगह पे थ्योरी लिखने की ज़रूरत नहीं होती है। आई होप आपको ये टेक्निक हेल्प करेगी। आज का सेशन समझ में आया होगा।
अगर समझ में आया है तो प्लीज़ लाइक बटन पे क्लिक कर देना और कमेंट सेक्शन पे बताना मत भूलना। अगर वीडियो अच्छी लगी है ऑनेस्टली तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बता दो। और हमारा टारगेट है कि टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स हम जल्दी से जल्दी अचीव करें। प्लीज़ हमको सपोर्ट करो। जैसे ही टेन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स अचीव हो जाएंगे, ये चैप्टर भी खत्म होने आ जाएगा, हम तुरंत मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस के लेक्चर्स अपलोड करना स्टार्ट कर देंगे। तो अगर आगे के लेक्चर्स चाहिए तो फटाफट से सब्सक्राइबर्स बढ़ाओ, फटाफट से हेल्प करो और पढ़ते रहो। पढ़ाई का आपके ऊपर ज़्यादा प्रेशर होना चाहिए, बाकी सारी चीज़ें साइड में। सो, बने रहो GYAN LAB चैनल के साथ, ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस हम लाते रहेंगे। Thank you for your support, keep supporting us, keep spreading the channel, increase the subscribers and see you soon. Thank you.